हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 9 फरवरी 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे जिसके आंसर आपको नीचे कमेंट करने हैं। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पर। हमने 2024 का जब इंटरिम बजट पड़ा तो उसमें एक प्रोविज़न किया गया था। सरकार ने कहा था कि हम लोग एक वाइट पेपर लाएंगे, एक डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करेंगे जिसमें 2004 से लेकर 2014 तक जो सरकार रही, 10 साल का जो टेन्योर था गवर्नमेंट का, उसमें किस तरीके से मिसमैनेजमेंट किया गया। ये जो वाइट पेपर प्रोड्यूस किया गया, इसके काउंटर में ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी खासकर कांग्रेस के द्वारा जो है ब्लैक पेपर प्रेजेंट किया गया। दोनों के बारे में पढ़ेंगे कि एग्जैक्टली किस तरीके से इकोनॉमी के बारे में जो इंटरप्रिटेशन है वो सरकार के द्वारा और ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा की गई है। सबसे पहले इन्होंने कहा कि हमने इकोनॉमी को सेव किया है क्राइसिस से। इसके अलावा यहाँ पर इकोनॉमी जो इंटरिम बजट में प्रॉमिस किया गया था उसको कंप्लीट किया गया। 10 साल में किस तरीके से इनहेरिटेंस ऑफ लॉस देखने को मिला 2004 से 2014 के बीच में, और कैसे एक तरीके से क्राइसिस था, फिर पैरालिसिस था, और कैसे NDA ने उसको रेस्क्यू किया उसके बारे में बताया। NDA मतलब नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। तो मेन पॉइंट क्या है इसमें उसके बारे में डायरेक्ट पढ़ेंगे। आ, कुछ पॉलिटिकल एंगल भी डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जो मेन इन्होंने पॉइंट्स बताए इसके अंदर उसके बारे में हम लोग डायरेक्ट बात करेंगे। आ, सबसे पहले इन्होंने कहा कि यूपीए टाइम पे जो ग्रोथ थी उसको अंडरटेकन किया, जो रिफॉर्म हुए थे इससे पहले NDA गवर्नमेंट में जो former prime minister Atal Bihari Vajpayee के द्वारा लेड की गई थी, उसको कहीं ना कहीं काउंट कंटिन्यू किया गया था। लेकिन फिर कुछ क्विक फिक्सेज आते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं कि भाई प्रोफिलिगेट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। फिस्कली प्रोफिलिगेट का मतलब होता है कि पैसे की फिजूल खर्ची, राइट। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि रिफॉर्म के नाम पे फार्म लोन वेव कर दिए गए, जिससे फाइनेंशियली एक ह्यूज स्ट्रेस गवर्नमेंट के ऊपर पड़ा। इसके अलावा आधार के अंदर रिफॉर्म नहीं किया गया। जीएसटी जो 2006 के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था बेसिकली, लेकिन जीएसटी इंप्लीमेंट किया गया 2017 में। इसके अलावा जब 2014 में हमने इकोनॉमी के अंदर ऑब्जर्वेशन किया, सरकार हमारी आई, तो बहुत सारे इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव में बैड शेप के अंदर थे, बहुत सारे क्राइसिस थे और बहुत सारे चैलेंजेस थे जो इकोनॉमी के अंदर मिसमैनेजमेंट का एग्जाम्पल था। फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये बताया गया कि आ, एक तो फंडामेंटल जो थी उसको रिस्टोर किया गया, फंडामेंटल हेल्थ को रिस्टोर किया गया, और मैक्रो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे इन्फ्लेशन, फॉरेक्स रिजर्व और हाईवे बिल्डिंग है, इन सबको करेक्शन किया गया।
इंफ्रास्ट्रक्चर में आप देखेंगे ये पॉलिटिकली डिबेट हो सकता है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में गवर्नमेंट ने काफ़ी मेहनत करी, इसको लेकर तो डाउट नहीं है। इन्फ्लेशन एक ऐसा टॉपिक है जो अप्स एंड डाउन हुआ है कि कभी इन्फ्लेशन बढ़ी है कभी घटी है, और फॉरेक्स रिजर्व भी इसमें डाउट नहीं है कि देश के अंदर जो हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व है वो इंक्रीज हुआ है। तो कुछ चीज़ें डेफिनेटली पॉजिटिव है। अब इसको लेकर जो कंसर्न पड़ेंगे उसमें भी हम लोग जो चैलेंज है वो भी हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा नेशनल इंटरेस्ट और फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए जो गवर्नेंस की रिक्वायरमेंट होती है वो हमने क्रिएट करी। इसके बाद एक टॉपिक काफ़ी डिबेट होता है कि पहले इकोनॉमी को ना फ्रिजाइल फाइव कि पांच सबसे चैलेंजिंग, फ्रिजाइल का मतलब होता है वल्नरेबल इकोनॉमीज में काउंट किया जाता था। आज के टाइम पे हम लोग टॉप फाइव इकोनॉमीज हैं, दुनिया की थर्ड हाईएस्ट कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन रखते हैं ग्लोबल ग्रोथ के अंदर, और बड़ी इकोनॉमी में तेज़ी से ग्रोथ करने वाली इकोनॉमीज में से एक है इंडियन इकोनॉमी। तो इसके हिसाब से यहाँ पर इन्होंने कहा कि हमने जो नेसेसरी रिक्वायरमेंट होती है किसी भी ग्रोथ पाथ के लिए वो सारे स्टेप लिए, और एक तरीके से हमने जो ये चैलेंजेस थे यूपीए गवर्नमेंट के उनको टेक ओवर किया। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्यानवे में जब हमने देखा था कि फॉरेक्स एक्सचेंज काफ़ी कम हो गया था और सरकार को आईएमएफ को अप्रोच करना पड़ा था, जिसमें बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस जिसको बोलते हैं, फॉरेक्स रिजर्व कम होना सीधा सीधा जो ओवरऑल इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की एक्टिविटी होती है, खासकर इंपोर्ट की, वो नेगेटिवली इम्पैक्ट होती है। फॉर एग्जांपल आपने अभी रिसेंट ईयर्स में श्रीलंका देखा होगा जहां पर फॉरेक्स रिजर्व की वैल्यू कम हो गई थी, तो उनके पास इंपोर्ट कवर करने के लिए पैसा नहीं था। इंपोर्ट कवर या इंपोर्ट कॉस्ट जो वर्ड यूज़ होते हैं, हम जो इंपोर्ट चीज़ें करते हैं उसके लिए जो पैसा देना पड़ता है उसके बारे में उस टाइम कहा गया था कि जो छः एक तरीके से छः महीने से कम का इंपोर्ट बचा था। 2004 में 17 महीने का इंपोर्ट था। आज के टाइम पे लगभग साढ़े दस महीने का इंपोर्ट के पास के लिए हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व है। इसके अलावा इन्होंने bankruptcy code, foreign direct investment के अंदर लिबरलाइजेशन करना हो जिससे इन्वेस्टमेंट बढ़ाए, जीएसटी के अंदर रिफॉर्म करना, वो सारी चीज़ें कही इन्होंने कही। 2016 में जो डीमोनेटाइजेशन किया गया था उसके बारे में तो डिस्कस नहीं किया गया, लेकिन इन्होंने कहा कि ब्लैक मनी और इस इस तरह की एक्टिविटी को डिस्करेज करने के लिए हमने काफ़ी चीज़ें कही करी है, या गवर्नमेंट ने एज ए इकोनॉमी जो है काफ़ी उसमें स्टेप लिए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें पेपर जो है वो आ, कई सारे जो करप्शन एलिगेशन थे, जैसे वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर्स था या बेसिक ट्रेनर एयरक्राफ्ट था, इन सब पर बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है सरकार ने नहीं बोली है। लेकिन पिछले दस इससे पहले वाले जो दस साल थे 2014 से 14 के बीच, 4 से 14 के बीच में, उसमें सरकार ने किस तरीके से फाइनेंशियली मिसमैनेजमेंट किया उसको लेकर एक वाइट पेपर प्रेजेंट किया गया।
अब क्योंकि सरकार ने किया तो भाई कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी का भी बनता है कि हम भी आपको बताएंगे कि आपने 10 साल में क्या किया। तो उन्होंने ब्लैक पेपर रिलीज़ किया एक नाम से, और इसमें उन्होंने कई सारे पॉइंट्स रेज कई कि ये पिछले जो 10 साल है ना, ये पीरियड ऑफ इनजस्टिस है, अन्याय काल है। और इसके अलावा उन्होंने डॉक्यूमेंट्स में अनएम्प्लॉयमेंट, इनेशन, आई थिंक ये इनेशन है या इन्फ्लेशन है, एग्जैक्ट नहीं पता, ये शायद इन्फ्लेशन का ही डिस्कस किया गया होगा। इसके अलावा इंस्टीट्यूशंस को सबवर्जन करना हो या जो इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है उन पर काफ़ी अटैक किया गया। इन्होंने कहा फार्मर डिस्ट्रेस फेस कर रहे हैं, महिलाओं के प्रति जो है वो क्राइम बढ़े हैं, इनजस्टिस हुआ है, माइनॉरिटीज़ के अगेंस्ट इनजस्टिस हुआ है। इसके अलावा मणिपुर इश्यूज़ पर सरकार बहुत कुछ बोलती नहीं है, चाइना बॉर्डर में क्या सिचुएशन उसके बारे में बहुत ज़्यादा अवेयरनेस जो है सरकार जो है पब्लिकली डिबेट नहीं कर रही है। तो ये कुछ इश्यूज़ है जो काउंटर किए गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जो वाइट पेपर प्रेजेंट किया गया। मैंने पहले ही बताया था कि आप पक्ष और विपक्ष दोनों को पढ़िए, क्रिटिकली एनालिसिस में काफ़ी मदद करता है इस तरह के सवाल जब आएंगे। इसके अलावा आ, हमने कल ये पढ़ा था कि बहुत सारे साउथ इंडिया के सीएम या साउथ इंडिया की पॉलिटिकल पार्टी जो है वो प्रोटेस्ट कर रही है सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट, और इसमें आप देखेंगे कुछ सीएम है और ये प्रोटेस्ट बेसिकली इसलिए कर रहे हैं, इनका ये मानना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है फिस्कल फेडरलिज्म को कहीं ना कहीं चैलेंज कर रही है। फिस्कल फेडरलिज्म का मतलब ये है कि जो उनका पै, उनको पैसा मिलना चाहिए वो उनको प्रॉपर समय पर नहीं मिल रहा है, या उनको जो हक है वो एक, एक तरीके से वहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, तो ये एक बेसिक सी न्यूज़ है। अब बात करते हैं एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ के साथ, जिसमें अगर हम बात करें एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है फ्री मूवमेंट रिजीम को लेकर। काफ़ी डिबेट इसको लेकर चल रही है। ये फ्री मूवमेंट रिजीम क्या है म्यांमार बॉर्डर के साथ, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। तो इसको स्क्रैप करने के बारे में सरकार ने डिसीजन लिया है कि हम लोग इस मूवमेंट को, इस रिजीम को जो स्क्रैप करेंगे। ये रिजीम क्या है, किस तरीके से ये इम्पेक्ट कर रही है और आने वाले टाइम में क्या इम्पेक्ट पड़ेगा। यूनियन गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि हम लोग फ्री मूवमेंट रिजीम जो म्यांमार बॉर्डर के आसपास है उसको स्क्रैप करेंगे, क्योंकि ये कंट्री की इंटरनल सिक्योरिटी का मामला है और हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की डेमोग्राफी को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है। होम मिनिस्ट्री ने रिकमेंडेशन किया कि इमीडिएट सस्पेंशन किया जाएगा इस रिजीम को, जिसमें रिस्ट्रिक्शन लगेगा कि भाई ना तो देखो इसका सीधा मतलब ये होता है जो बॉर्डर है ना उसके 16 किलोमीटर तक म्यांमार में आ, उनको एक साल का पास रिलीज़ किया जाएगा, वही मैक्सिमम एक या दो वीक तक वो रह सकते हैं। इसके अलावा सोलह किलोमीटर तक बिना किसी पासपोर्ट वीज़ा के वो एंट्री कर सकते हैं, इस तरह का एक प्रोविज़न है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि ये प्राइम मिनिस्टर का विज़न था कि हम लोग सिक्योर करेंगे हमारे सारे बॉर्डर्स को। और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर का क्योंकि इंपॉर्टेंट रोल है तो उस, आ, वो भी प्रोसेस के अंदर शामिल है। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि हिल ट्राइब में जो सिटीजन, चाहे वो म्यांमार का हो चाहे भारत का हो, 16 किलोमीटर तक एंटर कर सकता है। उसके पास बॉर्डर पास होगा, एक साल तक वैलिड होगा और मैक्सिमम 2 वीक्स तक वो एक स्टे में रह सकता है। भारत और म्यांमार के बीच में 1643 किलोमीटर का बॉर्डर है और इसमें 40 किलोमीटर के आसपास जो फ्री मूवमेंट रिजीम की परमिशन दी जाती है। इनमें से दो हज़ार पहले सॉरी सॉरी 40 किलोमीटर तक थी, अब ये 2004 से 16 किलोमीटर तक जो है परमिशन दी गई थी। 2016 में इसमें रिवाइज किया गया था। इससे पहले फेंसिंग को लेकर जो डिबेट होती है, 2010 में 4.07 किलोमीटर फेंस किया गया था और 2022-23 में 6.81 किलोमीटर तक ही फेंसिंग हुई। यानी पिछले 9 साल में बॉर्डर में फेंसिंग के मामले में बहुत ही कम काम हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि आ, इसको लेकर क्योंकि असम राइफल्स अपने आप में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है असम राइफल फोर्सेस का, तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये अपने आप में बहुत ज़्यादा रेलेवेंट और इम्पोर्टेंट हो जाता है म्यांमार के कॉन्टेक्स्ट में। मैंने म्यांमार को लेकर कई सारे सवाल पूछे थे, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, म्यांमार बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से UPSC सवाल पूछ सकती है। आपको फिर से कमेंट करना है कि म्यांमार के साथ भारत के कौन-कौन से स्टेट बाउंड्री शेयर करते हैं और म्यांमार की बाउंड्री किन कंट्रीज़ के साथ लगती है, ज़रूर नीचे कमेंट करिए, क्योंकि म्यांमार काफ़ी ज़्यादा डिबेट में है और हाई पॉसिबिलिटी हो सकती है कि सवाल डायरेक्ट और इनडायरेक्ट म्यांमार को लेकर हो, तो उसको उसके बारे में ज़रूर आप नीचे कमेंट करिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगी। तमिलनाडु के जो सीएम है उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का क्रिटिसिज्म किया कि भाई आप एज ए म्यूनसिपलिटी की तरह हमें समझते हैं। उन्होंने कहा कि हमसे एजुकेशन राइट, लैंग्वेज राइट, जो लॉ रिलेटेड राइट्स है वो सब स्नैच किए गए। तो ये सारी चीज़ें डिबेट चल रही है और कंटिन्यू डिबेट इस तरह की देखने को मिलेगी। इसके बाद मैं ये फोटोग्राफ देख रहा था, जब भी आर्ट एंड कल्चर की कोई फोटोग्राफ भी प्रेजेंट की जाए Newspaper में, आप उसके बारे में ज़रूर पढ़िए कि एग्जैक्टली किस फेस्टिवल, किस ट्रेडिशन या किस पर्टिकुलर डांस के बारे में डिस्कस हो रहा है। यहाँ पर मैसूरू के अंदर एक तिब्बतन बुद्धिस्ट मॉन्क है जो परफॉर्म कर रहा है ट्रेडिशनल चाम डांस। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ट्रेडिशनल चाम डांस है जो परफॉर्म किया जाता है या कल्चरल सेरेमनी जो होती है तिब्बतन न्यू ईयर लोशर और ताशी लुनफो मोनेस्ट्री के द्वारा जो मैसूरू के आसपास है बाइलाकुपी के अंदर। और इस बार का जो लोसर फेस्टिवल है वो 10 फरवरी को है, तो ज़रूर ध्यान रखिए। Art and culture, science and technology, ये one of the favourite topic है UPSC के, तो सवाल होंगे और सवाल में कई बार मैचिंग में सवाल हो सकते हैं। आज के टाइम पे जो कितने पेयर करेक्ट है उस तरह का ट्रेडिशन है, तो भाई एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चाम डांस रिलेटेड है बेसिकली तिब्बतन कल्चर से, और ये लोसर फेस्टिवल जो होता है तिब्बतन न्यू ईयर जिसको बोलते हैं उसमें सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद पेज नंबर चार के बारे में बात करेंगे, कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे। इसके अंदर आ, सबसे पहले कनाडा गवर्नमेंट के द्वारा ना भारत के अगेंस्ट कई सारे एलिगेशन लगाया। लेटेस्ट एलिगेशन ये है कि भारत कनाडा के जो इलेक्शंस है उसमें इंटरफेयर कर रहा है। भारत ने कहा कि इंटरफेयर का सवाल ही पैदा नहीं होता और इंटरफेयर तो आप करने की कोशिश करते हैं। 2019 में 2021 में जो फेडरल पॉलिसी है उसमें एक तरीके से एलिगेशन लगाया। भारत के जो स्पोक्स पर्सन है मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के, उन्होंने कहा कि मेडलिंग करने की आप कोशिश करते हैं। फॉर एग्जांपल भारत में जब फार्मर प्रोटेस्ट कर रहे थे, ये प्योरली इंटरनल मैटर था कंट्री का। कनाडा ने उस टाइम पे स्टेटमेंट रिलीज करी थी, तो कनाडा को कोई राइट नहीं है हमारे इंटरनल मैटर्स में कमेंट करने का। मान लेते हैं फार्मर्स की समस्याएं हैं तो सरकार के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करें, सरकार से कंसल्टेशन करें। कोई भी दूसरी कंट्री ये नहीं बताएगी कि प्रोटेस्ट कैसे करना है, क्यों करना है, कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, तो वो मेडलिंग एक तरीके से। इंडिया ने इस तरह के एलिगेशन को कहा कि ये बेसलेस है, इनका कोई बेस नहीं है और कनाडा पर ये भारत के इंटरनल अफेयर में मेडलिंग करने के एफर्ट्स कोशिश करी इन्होंने। इसके अलावा बताया कि हम लोग इस तरह के जो फॉरेन इंक्वायरीज होती है, फॉरेन इनका जो कमीशन बना है, इसको जो है वो स्ट्रांगली ऑब्जेक्ट करते हैं, रिजेक्ट एक तरीके से रिजेक्ट करते हैं, बेसलेस है। इसके अलावा इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में कभी भी इस तरह का प्रोसेस नहीं रहा कि हम लोग डेमोक्रेटिक प्रोसेस दूसरी कंट्री के मामले में इंटरफेयर करें। और भारत और कनाडा के जो बायलैटरल रिलेशन है ना, काफ़ी डाउन इस टाइम पे कह सकते हैं। इससे पहले यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिन ट्रूडो, इन्होंने एलिगेशन लगाया था कि एक प्रो खालिस्तानी लीडर है, उनकी हत्या कर दी गई थी। इसका एलिगेशन इंडियन गवर्नमेंट या इंडियन गवर्नमेंट के एजेंट्स पर लगाया था कि भाई आपने इनकी हत्या करी है। तो ये सारे एलिगेशंस को बेसलेस कहा है। और आने वाले टाइम में हो सकता है भारत और कनाडा इन दोनों के बायलैटरल रिलेशन और ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाए। लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं। इसके बाद आ, हम बात करते हैं मणिपुर के सीएम एन बीरेन सिंह के बारे में। उन्होंने कहा कि जो फ्री मूवमेंट रिजीम है इसका सस्पेंशन बहुत क्रूशियल है इंटरनल सिक्योरिटी के हिसाब से। और फ्री मूवमेंट रिजीम के बारे में हमने पढ़ा कि ये इम्पोर्टेंट फीचर भी है और एक इम्पोर्टेंट पार्ट है भारत सरकार की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसके थ्रू भी। एक्ट ईस्ट पॉलिसी की जहाँ तक बात होती है ना, उसमें एक तरीके से जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी उसमें ईस्टर्न जितनी भी एशियन कंट्रीज आती है उनके साथ अपने बायलैटरल रिलेशन में काम करने के बारे में बातचीत है। और ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की और देश की इंटीग्रिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन था। और अभी जो ये डिसीजन लिया गया है ना, उसके पीछे एक वजह है, म्यांमार की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसके लिए भी एक वजह हो सकती है कि इमिडिएटली इसको सस्पेंड करने के बारे में डिसीजन लिया। हालांकि कई सारे ग्रुप और फैक्शन जो है, जैसे यंग मिजो एसोसिएशन है, जो यूनाइटेड मणिपुर का है, नागा स्टूडेंट फेडरेशन, इन्होंने कहीं ना कहीं अपोज किया है। उनका ये मानना है कि जो फ्री मूवमेंट रिजीम जो है वो रहना चाहिए। ये इसलिए इम्पोर्टेंट कि आप सोशोलॉजी को और हिस्ट्री ऑफ ट्राइबल्स को इग्नोर नहीं कर सकते। हमारा एक, एक तरीके से फैमिली रिलेशन भी है। और इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि जब ब्रिटिश ने बॉर्डर ड्रॉ नहीं किया तब से हमारे यहाँ पर रिलेशन है, फैमिली रिलेशन, तो आप इस तरीके से उसको अवॉइड नहीं कर सकते, राइट। इसके बाद एक इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है भारत का, इंडिया का कलादान प्रोजेक्ट, जो म्यांमार, इंडिया और नॉर्थ ईस्टर्न आप इंडिया के जो स्टेट्स हैं उनके बीच में कह सकते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में ये जो प्रोजेक्ट है, क्या ये एक तरीके से लिम्बो के अंदर है या एक तरीके से जो प्रोजेक्ट पूरा होना था वो कन्फ्यूजन में अब चला जा रहा है, क्योंकि जहाँ पर ये कंप्लीट होना था ना वो टाउन फिलहाल रेबल यानी जो मिलिट्री को चैलेंज करने वाले ग्रुप है ना उसके पास है। तो ये प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा मैप में हम पढ़ लेते हैं, फिर इस प्रोजेक्ट में क्या चल रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर कोलकाता से लेकर सितवे पोर्ट को कनेक्ट करना है, ठीक। फिर एक रोड रूट बनाया जाएगा जो आइजोल तक जाएगा, जिसमें पेलेटेवा करके जो जगह है ना ये बहुत रेलेवेंट है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा ये प्लेसेस है जिसको रोड लिंक से कनेक्ट किया जाना है। तो इस पर्टिकुलर एरिया पे है ना, इस टाइम पे म्यांमार की जो एक तरीके से कह सकते हैं म्यांमार का जो रेबल ग्रुप है प्लेटेवा पर, इस पर कब्जा हो गया। यही एरिया आता रखाइन प्रोविंस, जहां पर रोहिंग्या मुस्लिम्स का भी एरिया है। तो ये पढ़ते हैं कि एग्जैक्टली क्या चीज़ें चल रही है, क्या नहीं हो रही इस पूरे सिनेरियो में। सबसे पहले बताया गया कि इंडिया का जो कलादान प्रोजेक्ट है म्यांमार के अंदर, ये रेबल ग्रुप के एक तरीके से कंट्रोल में आ सकता है, या जो जिस एरिया में कंप्लीट होना वो रेबल ग्रुप के कंट्रोल में है। और कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है जो एनहेंस करेगा हमारी मैरीटाइम कनेक्शन को साउथ ईस्ट एशिया में। डेफिनेटली ये एक सेटबैक की तरह है, क्योंकि म्यांमार में एक इंटरनल वॉर जैसी सिचुएशन जो है वो हुई है। Kaladan multi modal transi-, transit transport project जो है वो ऑलमोस्ट डेड हो चुका, इस तरह की स्टेटमेंट आई, क्योंकि अराकान आर्मी डबल ए इन्होंने पेलेटेवा टाउन जो उसको कब्जा कर लिया। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये ना 500 मिलियन डॉलर का एक प्रोजेक्ट है जिसकी कॉस्ट 500 मिलियन डॉलर है और ये मल्टीपल रीजन्स की वजह से डिले हुआ है, जिसमें रोहिंग्या क्राइसिस जो 2017 में हुआ। रोहिंग्या क्राइसिस का रूट कॉज तो डेफिनेटली रिलीजियस है, एथनिक डिफरेंसेस है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें तो आज के टाइम पे म्यांमार मिलिट्री और डबल ए यानी अराकान आर्मी के बीच में जो इश्यूज़ है वो भी अपने आप में न्यूज़ में है। ये एरिया में है ना कई सारे एथनिक ग्रुप्स रहते हैं, जिसमें अगर हम बात करें आ, अराकानी, अराकानी जो बुद्धिस्ट है, रोहिंग्याज है, नॉन रोहिंग्याज है, मुस्लिम है, क्रिश्चियन और बहुत सारी दूसरी कम्युनिटीज़ भी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा पलेटेवा जो चिन स्टेट के अंदर आता है, चिन एक ट्रेडिशनली मेजोरिटी स्टेट है चिन कम्युनिटीज़ का ही, और इसलिए आप देखेंगे इस एरिया के अंदर काफ़ी प्रोटेस्ट है। मिलिट्री को चैलेंज किया गया। हमने ये पढ़ा कि जो सरकार वहाँ पर बनी थी वहाँ पर चेंज किया गया रिजीम को, और आ, सरकार ने आ, को जो है चेंज करते हुए मिलिट्री ने पावर टेक ओवर करी, जनता रूल जिसको बोला जाता है। तो ये आपको बेसिक बेसिक सी न्यूज़ आप इस पूरे सिनेरियो में देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट टॉपिक आपको नज़र आएगा, पार्लियामेंट का ये बजट सेशन है, और बजट सेशन में जब हम पढ़ते हैं तो बहुत सारी पार्लियामेंट्रीज टर्म्स और बहुत सारे वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर बात किया गया कि zero hour, zero hour generally क्या होता है। जैसे पार्लियामेंट का सेशन जो होता है ना, उसमें तीन टाइप आप जो सेशन है उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला सेशन जो होता है, जैसे 11 बजे मान लेते हैं पार्लियामेंट शुरू होती है, वो होता है क्वेश्चन आवर, जिसमें तीन तरह के क्वेश्चन जनरली होते हैं, star question, non star question और क्वेश्चन ऑन शॉर्ट नोटिस। अंतर क्या है? स्टार क्वेश्चन में आप सप्लीमेंट्री सवाल पूछ सकते हैं, नॉन स्टार का जो आंसर दिया जाता है वो रिटर्न होता है तो उसमें सप्लीमेंट्री सवाल नहीं होते। फिर होता है क्वेश्चन ऑन शॉर्ट नोटिस, कम नोटिस में आप सवाल पूछ सकते हैं। इसके अलावा ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, स्टार, नॉन स्टार या क्वेश्चन ऑन शॉर्ट नोटिस, ये आपको पहले बताना पड़ता है भाई, क्योंकि आप मिनिस्ट्री से सवाल पूछ रहे हैं तो उनको भी डेटा तैयार करने में समय लगता है, तो ऐसा नहीं कि वो एक दिन पहले हो जाएगा, तो वो मिनिस्ट्री को जो आपको अपडेट करना पड़ता है। इसके अलावा जीरो आवर जो होता है, ठीक 12 बजे का आसपास का जो समय होता है, 12 से 1, ये माना जाता है जीरो आवर, जिसमें एमपी जो होते हैं वो अपने अपने एरियाज़ के या कुछ कोई भी इशू रेज कर सकते हैं जो पब्लिक डोमेन में है, तो उसके बारे में भी हालांकि बताना पड़ता है 10 बजे के आसपास से पहले। इसके अलावा ये जो जीरो आवर हुआ इसके अंदर कई सारे इश्यूज रेज किए गए। फॉर एग्जांपल मणिपुर वायलेंस को रेज किया गया, हेट स्पीच के अगेंस्ट लॉ बनाने के बारे में, और नेशनल टास्क फोर्स बनाने के बारे में कि देश में स्ट्रे डॉग जो है वो एक तरीके से एक सीरियस इश्यूज है जिनको रेज किया गया यहाँ पर एक तरीके से जीरो आवर के दौरान। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, जब हम ये जीरो आवर और क्वेश्चन आवर जो ये वर्ड पढ़ते हैं, क्या ये वर्ड्स कहीं आ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन है या नहीं? दूसरा, आ, अगर कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं तो इन वर्ड्स के बारे में हम कहाँ पढ़ते हैं एग्जैक्टली, कहाँ से एक्सट्रैक्ट करे गए, कहाँ से लिए गए हैं, उसके बारे में ज़रूर आप नीचे कमेंट करिए। इसके बाद यहाँ पर यूनियन कैबिनेट ने एक स्कीम जो है फिशर फिशर फिशरीज सेक्टर के लिए या फिशर जो फिशरमैन कम्युनिटी उनके लिए लॉन्च करी है। क्या है इस स्कीम के अंदर, क्या इसकी सिग्निफिकेंट है, उसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। और यूनियन कैबिनेट ने कहा कि हम लोग एक प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि शाह योजना, जो सब स्कीम होगी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की, जो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेज ऑपरेट करते हैं फिशरी सेक्टर को, उनके लिए लॉन्च की जाएगी। 6000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट होगा अगले चार सालों के लिए और इसको चेयर किया गया प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। इसके अलावा इसमें फिशरीज और एक्वाकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड 2026 तक इसमें उसके थ्रू एक्सटेंशन किया गया है। एक्सटेंशन का बेनिफिट क्या होगा? एक तो जो वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर है, फॉर एग्जांपल फिशिंग हार्बर बनाना हो, फिश लैंडिंग सेंटर बनाना हो, आइस प्लांट्स बनाना हो, कोल्ड स्टोरेज और फिश ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जो है वो सारी चीज़ें इसके अंदर होगी। तो ये आ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसके अलावा एक और बिल था जो मैं भी ढूंढ रहा हूँ कहाँ पर वो एग्जैक्टली है, इससे नेक्स्ट पेज पे है जिसके बारे में हमें पढ़ना है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे पेज नंबर छः पे, बेसिकली पार्लियामेंट में बहुत सारे लॉज या बिल्स जो है पास किए जाते हैं, उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे यहाँ पर एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया, वो था पॉल्यूशन ऑफेंस में जो छोटे ऑफेंस है ना उनको डीक्रिमिनलाइज किया गया कि भाई ये बहुत सीरियस क्राइम नहीं है, अगर थ्रेट नहीं करता कोई चीज़ को तो उसको डीक्रिमिनलाइजेशन की कैटेगरी के अंदर रखा जाएगा। लोकसभा ने थर्सडे को water amendment pollution and prevention bill 2024 ये पास किया, जिसमें इंपॉर्टेंट चेंज रखे गए। जो 1974 का pollution and prevention water air ये बहुत इंपॉर्टेंट एक तरीके से पोल्यूशन पोल्यूशन कंट्रोल को लेकर एक्ट है, इनके बारे में ज़रूर आप पढ़िए। एक वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हो गया। इसके अलावा ये बताया गया कि जो माइनर ऑफेंस है उसमें कोई क्राइम नहीं होगा। फाइन जिसमें दस हज़ार से पंद्रह लाख है उसके अंदर ये मेंशन किया गया। ये हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और यूनियन टेरिटरी में लागू होगा। इसके अलावा इसके अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक तरीके से रूल फ्रेम भी किए कि कैसे आप चेयरपर्सन जो है स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का बनाएंगे। इसके बाद स्टेट जो है फॉलो कर सकते हैं कि ग्रांट कैसे देना है, रिफ्यूजल कैसे करना है, या स्टेट बोर्ड के द्वारा जो कंसेंट है उसको कैंसलेशन कैसे करना है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट वाला जो सेक्शन है उसमें हम पढ़ेंगे पेमेंट बैंक को लेकर, जो पेटीएम पेमेंट बैंक है, दोनों टॉपिक ऑलरेडी कवर है। बेसिकली पेमेंट पेटीएम पेमेंट बैंक जो है ये डिबेकल के अंदर क्यों क्यों इतना हम डिबेट कर रहे हैं। RBI ने कहा कि भाई उनतीस फरवरी से पहले ना अपना अपना काम धाम बंद करिए और जो है वो आ, रोकिए आप इस तरह की एक्टिविटी को, क्योंकि इनके ऊपर दो तीन एलिगेशन है। एक तो जो ऑथेंटिकेशन को लेकर मेन एलिगेशन है कि आप है ना मल्टीपल अकाउंट्स आपने एक तरीके से कनेक्ट कर दिए किसी एक पैन कार्ड से। इसके अलावा नो योर कस्टमर यानी केवाईसी में कहीं ना कहीं इश्यूज है। इसके बाद जो एक मेन चीज़ आती है ना कि कहीं ना कहीं इस तरह के जो अकाउंट्स ऑपरेट होते हैं तो फिर मनी लॉन्ड्रिंग या इलीगल तरीके से मनी ट्रांसफ़र या इलीगल तरीके से जो मनी जनरेट की जाती है वो कहीं ना कहीं कंसर्न आता है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पेमेंट, पेमेंट बैंक सब्सिडरी जो है पेटीएम की, पेटीएम पेमेंट बैंक लिमिटेड, इसको कहा कि 29 तारीख से पहले पहले अपने जितने डिपॉजिट है अपने अकाउंट है वॉलेट से उनको आ, जो है वो पैक करिए, उनका बैग पैक करिए। और आरबीआई ने बेसिकली डिसअलाउ किया कि 29 फरवरी के बाद आप जो है कोई काम न करिए, आपका काम धाम हम कर रहे हैं बंद। इसके बाद फास्टैग भी इनका जो है वो बंद हो जाएगा और नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, ये सारी चीज़ें आप यूज़ नहीं कर सकते। पेटीएम क्या कर रहा है अब ये, क्योंकि दूसरे बैंक के साथ कंसल्टेशन कर रहा है कि भाई हमारे अकाउंट है, कस्टमर जो है वो आपको ट्रांसफ़र कर देंगे, हमें भी कुछ जो इससे हेल्प मिलनी चाहिए, ठीक। आ, इसके अलावा राइस प्राइसेस के बारे में डिस्कशन किया गया है। रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट्स ने जितने भी आ, राइस को लेकर जो मील्स हैं उनसे कुछ क्वेश्चंस किए हैं और मैंडेटरी किया गया सारे ट्रेडर से, होलसेलर से, रिटेलर से, मिलर से कि आप रेस्पेक्टिव राइस स्टॉक कितना है इसके बारे में बताइए। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा भारत राइस उनतीस रुपये पर केजी जनरल कंज्यूमर के लिए अवेलेबल करवाया गया है। ट्रेडर्स एंड मिलर जो है वो बहुत सारे रीजन्स इसमें देते हैं कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो बढ़ गया है पिछले पाँच सालों में, ट्रांसपोर्ट कॉस्ट जो बढ़ी है, स्टोरेज बढ़ी है, स्टोरेज कॉस्ट बढ़ गई है। डेफिनेटली ट्रांसपोर्ट कॉस्ट तो बहुत हद तक रिलेट करते हैं फ्यूल प्राइसेस से, ठीक है। आ, तो ये बड़ी इसकी वजह से इन्होंने कहा कि प्राइसेस भी राइस के बढ़े हैं। एक क्वेश्चन है जब हम बात करते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में, आपने देखा होगा फार्मर्स काफ़ी प्रोटेस्ट करते हैं, उन्होंने कहा कि भाई मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है कम है। अब मिलर्स और ट्रेडर ये बोल रहे हैं कि भाई एमएसपी तो बड़ा है, तो एक कॉन्ट्राडिक्टरी चीज़ हो जाती है। लेकिन सवाल आप लोगों के लिए, अभी आपको पता होगा रबी आ, का सीजन है, रबी क्रॉप्स के बारे में डिस्कस हो रहा है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस में रबी क्रॉप्स कौन कौन सी मेजर रबी क्रॉप्स को हम लोग काउंट करते हैं ये आपको कमेंट करना है। लेकिन इसके तीन पार्ट और है, दो पार्ट और है सॉरी। एक कमीशन है जो रिकमेंडेशन करता है एमएसपी को, है ना, वो कौन सा कमीशन है, और cabinet committee on economic affair जो है उसको चेयर कौन करता है। ये ये ना ए बी सी करके आप इसको डिवाइड करेंगे और इसके आंसर करेंगे क्वेश्चन के, राइट। इसके बाद थोड़ा देखते हैं वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे एग्जैक्टली क्या चल रहा है। दुनिया में भाई अलग अलग चीज़ें चल रही है, जैसे United State continue ईरानियन, प्रो ईरानियन एरिया पर अटैक कर रहा है। जैसे यहाँ पर इराक में अटैक हुआ, इनका ईरान का कोई कमांडर था, उसकी इन्होंने हत्या कर दी स्ट्राइक के थ्रू। इसके अलावा आइसलैंड के अंदर वोल्केनो इरप्ट हुआ है और दिसंबर से ये चीज़ें देखने को मिल रही है। पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुआ, मिलिटेंट अटैक कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें, खैर ये तो इनके लिए नॉर्मल है और, और तो कोई पर्टिकुलर इस पेज पे नहीं है। नेक्स्ट पेज पे है ना एक बड़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है जो हमें पढ़नी है, वो ये न्यूज़ है कि इक्वाडोर जो लेटिन अमेरिकन कंट्री है, साउथ अमेरिकन कंट्री आप बोल सकते हैं, जिन्होंने ये कहा कि हम यूथेनेशिया को जो है वो कहीं ना कहीं डीक्रिमिनलाइज करेंगे या लीगल आप कह सकते हैं, अगर क्राइम नहीं है तो वो लीगल ही है। यूथेनेशिया क्या होता है? यूथेनेशिया का मतलब होता है इच्छा मृत्यु। ये दो तरीके से हो सकती है, या तो जैसे लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे आ, ये इनके नोज़ पर या एक तरीके से कह सकते हैं जब वेंटिलेटर्स पर होते हैं वेंटिलेटर से हटा लीजिए, एक तरीका ये होता है। दूसरा होता है आ, कि एक तरीके से एक उस व्यक्ति को कोई इंजेक्शन दे के उसको परमानेंटली उसकी डेथ हो जाए या परमानेंटली वो ना रहे, तो उस कॉन्टेक्स्ट में दो तरीके से हो सकता है यूथेनेशिया, पॉजिटिव और नेगेटिव आप इसको कई बार बोल सकते हैं, जिसमें एक सपोर्टिंग सिस्टम हटाया जाता है जिसमें धीरे धीरे उसकी डेथ हो जाती है, एक में इंजेक्शन दिया जाता है ताकि उसकी डेथ हो। यूथेनेशिया जनरली उन पेशेंट को दिया जाता है जिनका ट्रीटमेंट पॉसिबल ही नहीं है, कोई कोमा के अंदर है जो पॉसिबल ही नहीं कि वो जीवित रह सकते हैं, तो उस केस में है। भारत के अंदर भी इसमें इसको लेकर काफ़ी डिबेट है। और अगर हम लेटिन अमेरिकन की बात करें तो सेकंड कंट्री बन गई है। इससे पहले ही हमने पढ़ा कि कोलंबिया ने डीक्रिमिनलाइज किया था। आज के टाइम पे उरुग्वे और चिली यहाँ पर डिबेट चल रहा है। मेक्सिको के अंदर ये गुड डेथ के बारे में डिस्कस किया गया कि फैमिली ऑप्ट कर सकती है इस तरह के प्रोविजंस को, ठीक है। इसके अलावा जो बिजनेस सेक्शन है, इकोनॉमी का जो सेक्शन है, इसके अंदर एमपीसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जिसको चेयर करते हैं RBI के गवर्नर, जो इम्पोर्टेंट बेसिकली इम्पोर्टेंट जो मीटिंग्स होती है ना बैंकिंग को लेकर, जितनी भी टर्म्स होती है, bank rate, repo rate, reverse repo rate, इन सबको डिसाइड करने के लिए इस कमेटी ने सबसे पहले तो आ, ये कहा कि इन्फ्लेशन का जो टारगेट है हमारा वो साढ़े चार परसेंट के आसपास रह सकती है, ग्रोथ जो है सात परसेंट के आसपास जो वो रह सकती है। RBI की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जिसमें छः मेंबर होते हैं, तीन गवर्नमेंट के, तीन RBI के, मेजोरिटी से डिसीजन लिया जाता है। यहाँ पर भी आप देखेंगे पाँच एक की मेजोरिटी है और अगर टाई हो जाता है तो RBI गवर्नर का वोट डिसाइड ही होता है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि फूड प्राइसेस शॉक या जो डिसइन्फ्लेशन की जो पेस है वो इंटरप्ट कर रही है। इन्होंने कहा कि नॉर्मल मानसून प्रेडिक्ट किया है, साढ़े चार परसेंट रिटेल इन्फ्लेशन रह सकती है। हमारा जो एक्सटर्नल सेक्टर इकोनॉमी का वो रेजिलेंट है और करंट अकाउंट डेफिसिट भी मैनेजेबल है। करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है, जब हम आ, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को एनालिसिस करते हैं, हमारा इंपोर्ट ज़्यादा है एज कंपेयर टू एक्सपोर्ट, तो भाई डेफिसिट हो गया, ट्रेड डेफिसिट आप बोल सकते हैं। जब आप इसी ट्रेड डेफिसिट को थोड़ा होलिस्टिक वे में ऑब्जर्वेशन करते हैं तो ये आता है करंट अकाउंट डेफिसिट का पार्ट, ठीक है। वैसे डिफरेंस है, जब मैं करंट अकाउंट डेफिसिट पर्टिकुलर पढ़ेंगे तो उसके बारे में मैं आपको आ, अलग से ही बताऊंगा। चाहे वो फिस्कल डेफिसिट हो, बजट डेफिसिट हो, रेवेन्यू डेफिसिट हो, करंट अकाउंट डेफिसिट हो, प्राइमरी डेफिसिट हो, ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। और इकोनॉमी में ना इन वर्ड्स की ही मायने, अगर आपको ये वर्ड्स का मतलब पता होगा तो आप इकोनॉमी के क्वेश्चंस को काफ़ी हद तक सोल्व कर पाएंगे। फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।